इस टाइम जो है वो दस चौवन हो रहे हैं तकरीबन। ग्यारह बजे में पाँच मिनट रहते हैं और मैंने जो है वो सब सफ़ाई कर ली हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लेट होगी वैसे, तकरीबन साढ़े नौ के बाद उठी हूँ और फिर जाके सफ़ाई सुथराई की, डस्टिंग कर ली और अभी आपको दिखा देती हूँ सारा घर पहले। ये देखिए साफ़ सुथरा है। ये किचन है, इसलिए इसको इग्नोर करें क्योंकि यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। इसमें हम पानी गर्म करते हैं और ये बड़ा अजीब सा पतीला है, इसको मैं हमेशा जो है वो यहाँ नहीं रखना चाहती। अच्छा जी, इस रूम को भी देख लें आप, क्योंकि मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ, उतना बड़ा घर है नहीं। और यहाँ पर जी पता नहीं आपको नज़र भी सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। अच्छा ये भी हो गया। उसके बाद मैं आपको अपने लुक दिखाती हूँ कि मैं ख़ुद भी रेडी हो गई हूँ, अपने भी कुछ जो है वो केयर कर ली है मैंने, भी दिखाती हूँ। ड्रेस मैंने पहन लिया है, दुपट्टा मैंने ले लिया है, ये देखिए ये मेरा ड्रेस है। और यहाँ पर इसके साथ ही इस तरह का दुपट्टा है और उसके किनारों पे इस तरह करके एप्लिक वर्क है ये सारा, तो बहुत प्यारा सा है। ये मेरा जो है बेरी का ही था और इसको मैं अभी यूज़ करती हूँ अभी तक, इतना ज़्यादा अरसा भी नहीं हुआ, तीन साल हुए हैं तो शायद इसलिए माशाल्लाह अभी बिल्कुल ठीक है। और अब मैं जो है अपने नाश्ते का कुछ करूँगी, ग्यारह बजने में पाँच मिनट रहते हैं और अब मैं नाश्ते के बारे में सोच रही हूँ। हस्बैंड चले गए बाहर गाड़ी की सर्विस करवाने के लिए और उन्होंने मुझे कहा है कि आप जो है वो नाश्ता कर लो, मुझे भूख नहीं है। और मैं सोचूँ कि मैं भी जस्ट बॉयल एग वगैरह या कुछ इस टाइप की चीज़ ले लेती हूँ, लेकिन देखते हैं अभी मैं क्या करती हूँ, कुछ ऐसा वैसा ही खाने को दिल कर रहा है। तो एनीवेज नाश्ता फिर करूँगी, फिर आपको बताऊँगी कि मैंने क्या खाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? यकीनन ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, सबको सेहत वाली लंबी उम्र अता करें, आमीन सुम्मा आमीन।
साथ में वो पेस्ट्री भी लेना, वो आपके लिए है। कुछ नहीं।
नहीं आप लेना।
हाँ
दिल नहीं इतना मीठा खाने का थोड़ी सी दूँगा।
ये मेरा नाश्ता है, ये वाला जो मेरे हाथों में है।
ये मैं दूँगा थोड़ी सी बस दिल नहीं है इतना खाने।
मुझे तो बहुत भूख लग रही है, तो दवाई खाती हूँ ना उसके बाद तो और ही लगने लग जाती है। आप खाएँ ना थोड़ा सा तो कुछ।
बस।
आप खाना पीना क्यों कम कर रहे हैं? इसलिए कि मोटे हो गए?
अच्छा जी, फ़र्स्ट क्लिप में जो मैंने आपको अपने सुबह के बताया कि काम शाम किए हैं, तो मैंने लाइव रिकॉर्डिंग की थी, साथ साथ वीडियो बना रही थी, साथ साथ रिकॉर्डिंग कर रही थी। लेकिन अब जो है मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ। अच्छा, इस टाइम सुबह काम शाम ख़त्म करने के बाद, फिर नाश्ते के बाद मैंने ये daleem जो है वो बनने के लिए रख दिया था। आधा काम मेरा हुआ हुआ था, कुछ दालें पहले से जो हैं वो पकने के लिए सॉरी गली में रखी हुई थी मैंने फ्रीज़र में। अच्छा जी, daleem बन रहा है यहाँ पर और धुएँ की वजह से कुछ ख़ास दिख भी नहीं रहा होगा आपको।
अच्छा daleem जो मेरे पास पहले से गली में थी, उसके बाद फिर मैंने थोड़े से चिकन के जो पीसेस लिए और दालों को जो है वो चूल्हे पे चढ़ा के उसके अंदर मैंने चिकन के पीस भी डायरेक्ट डाल दिए, ठीक है। दोनों चीज़ें गल गई, जब चिकन बॉयल हो गया पीसेस को बाहर निकाल के उनको मैंने उसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए, उसके रेशे रेशे अलग कर लिए और उसके बाद जो वो थी, क्या नाम है उसका आ, दालें, वो उसके बाद मैंने उनको ग्राइंड कर लिया, जब ठंडा करके फिर ग्राइंड किया और then मैंने इनको पकने के लिए रख दिया। थोड़ा सा मज़ीद पकेंगी और उसके बाद फिर ये daleem तैयार हो जाएगा। उसके बाद तड़का लगा दूँगी उसके ऊपर, उसके बाद प्याज का। तो ये सिंपल है, इससे इजीली बन जाता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। और कुछ लोग तो फ्राई करके इसको चिकन को बनाते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से ज़्यादातर बना देती हूँ तो अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा बल्कि आता है। तो कोई इशू नहीं है, जिस तरह आपको बेस्ट लगे उस तरह से आप बनाएं। ज़रूरी नहीं है कि जो रेसिपी होती है एग्जैक्टली वैसे फॉलो करें, आप अपनी मर्ज़ी से उसके अंदर थोड़ी सी तब्दीली भी कर सकते हैं। तो मैं भी कुछ ना कुछ करती रहती हूँ ऐसे ही। अच्छा, यहाँ पर जी daleem मेरा तैयार हो रहा है और बस उसके बाद मैंने फिर जो कुछ भी एक्टिविटीज़ की हैं वो मैंने आपसे वो रिकॉर्ड नहीं की हैं, वो मैं नेक्स्ट टाइम इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ शेयर करूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।